स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कविता कैमरे में बंद अपाहिज। इस कविता के रचयिता श्री रघुवीर सहाय जी हैं। इस कविता में कवि कह रहे हैं कि हम दूरदर्शन पर बोलेंगे, हम समर्थ शक्तिवान, हम एक दुर्बल को लाएँगे एक बंद कमरे में। यहाँ पर कवि जो पत्रकार हैं उनके व्यवसायीकरण के बारे में बता रहे हैं कि कैसे वो एक अपाहिज व्यक्ति के माध्यम से अपनी पत्रकारिता को प्रसिद्ध कर रहे हैं और अपना कार्यक्रम सफल बनाने के लिए कैसे लोगों को परेशान करने के लिए आड़े टेढ़े सवाल पूछ रहे हैं। तो कह रहे हैं कि जो हम हम दूरदर्शन पर बोलेंगे, अर्थात जो पत्रकार हैं वो कमज़ोर व्यक्ति को साक्षात्कार के लिए लाए हैं पर्दे के सामने और कह रहे हैं कि हम दूरदर्शन वाले बहुत शक्तिशाली हैं और एक कमज़ोर व्यक्ति को आपके सामने पेश कर रहे हैं। उससे पूछेंगे तो आप क्या अपाहिज हैं, तो आप क्यों अपाहिज हैं, आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा। जो पत्रकार हैं वो एक, एक अपाहिज व्यक्ति को पर्दे के सामने लाए हैं और उनसे पूछ रहे हैं कि क्या आप अपाहिज हैं, आप क्यों अपाहिज हैं, और जो आप, आप अपाहिज हैं तो उसकी वजह से आपको क्या-क्या कष्ट होता है। और जो कैमरा कैमरामैन है उसे कह रहे हैं कि जो उनके अपाहिज वाले जो अंग हैं उसको और पास से दिखाइए, अर्थात उसे बड़ा करके दिखाइए। और फिर जो पत्रकार हैं वो पूछ रहे हैं कि आपको अपाहिज होने से क्या-क्या कष्ट होता है, हाँ तो बताइए आपका दुख क्या है, अर्थात अपना कष्ट बताइए, जल्दी बताइए, वह दुख बताइए। जो पत्रकार हैं वो बार बार फोर्स कर रहे हैं कि आप अपना दुख बताइए, परंतु वह जो अपाहिज व्यक्ति है वो कुछ बता नहीं पाता है, वह मौन रह जाता है। फिर आगे कहते हैं, सोचिए बताइए आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है, कैसा यानी कैसा लगता है। अब बार बार उसी बात को कह रहे हैं कि सोचिए, अपने दिमाग पर जोर दीजिए और अपने मन से अपनी गहराई में जाइए और सोच कर बताइए कि आपको कैसा अनुभव होता है कि आप अपाहिज हैं। सोचिए, बताइए, थोड़ी कोशिश कीजिए। जो अपाहिज व्यक्ति है वो बता नहीं पाता है, वह मौन रह जाता है, लेकिन जो पत्रकार हैं वो बार बार उसे फोर्स कर रहे हैं कि थोड़ी और कोशिश कीजिए और अपने अनुभव को बताइए। यह अवसर खो देंगे, अर्थात आप इस कार्यक्रम के माध्यम से प्रसिद्ध हो सकते हैं, लोग आपको जान सकते हैं, आप ये अवसर मत खोइए, आप प्रसिद्ध हो सकते हैं। आप जानते हैं कार्यक्रम रोचक बनाने के वास्ते, अर्थात जो पत्रकार हैं वो तो बार बार कोशिश कर रहे हैं कि जो अपाहिज व्यक्ति है वो अपने बारे में बताएँ ताकि उनका कार्यक्रम सफल हो सके और दर्शक उस बात को पसंद करें। हम पूछ पूछ कर रुला देंगे, इंतज़ार करते हैं आप भी उसके रो पड़ने का, करते हैं यह प्रश्न पूछा नहीं जाएगा। यहाँ पर कह रहे हैं कवि कि जो पत्रकार हैं वो बार बार उस अपाहिज व्यक्ति को परेशान कर रहे हैं, उससे पूछ रहे हैं कि अपाहिज होकर आपको कैसा लगता है, परंतु वो बता नहीं पाता है। तो वो बार बार कोशिश करते हैं कि हम उसको पूछ पूछ कर रुला देंगे और इंतज़ार कर रहे हैं कि दर्शक भी उसके साथ रो पड़ें, अर्थात अपाहिज व्यक्ति के दुख को देखकर दर्शक भी भावुक हो जाएं।
फिर हम पर्दे पर दिखलाएंगे फूली हुई आँख की एक बड़ी तस्वीर, बहुत बड़ी तस्वीर। अब यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि जो साक्षात्कार लेने वाले हैं वो उस अपाहिज व्यक्ति को पूछ पूछ कर इतना परेशान कर चुके हैं कि उसकी आंखें नम हो गई है और उसकी आंखें फूल गई है। तो वो दर्शकों को ये बताना चाहते हैं कि जो कार्यक्रम है वो प्रसिद्ध होने की वजह से खुश होकर उस अपाहिज व्यक्ति के आंख में आंसू आए हैं। बस इसी बात को वो दर्शकों के सामने दिखाना चाहते हैं, परंतु उसके होठों पर एक कसमसाहट भी, आशा है आप उसे उसकी अपंगता की पीड़ा समझेंगे। अब जो साक्षात्कार लेने वाले हैं वो दर्शकों को ये समझाना चाहते हैं कि वो अपाहिज होने की वजह से इतने दुखी हैं कि वो रो रहे हैं, परंतु वो इस बात से खुश हैं कि वो प्रसिद्ध हो रहे हैं। एक और कोशिश, दर्शक धीरज रखिए, देखिए हम दोनों एक संग रुलाने हैं। यहाँ पर जो साक्षात्कार लेने वाले हैं वो बार बार कोशिश कर रहे हैं और कह रहे हैं कि दर्शक धीरज रखिए, अर्थात मन में सोच रहे हैं कि हम उस अपाहिज व्यक्ति को और दर्शकों को दोनों को एक साथ साथ ही रुलाने वाले हैं। अब यहाँ पर देखिए जहाँ जहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह होते हैं वहाँ पर प्रश्न अलंकार होता है, और जैसे ये पूछ पूछ है वहाँ जो शब्द हैं वो बार बार उसी शब्द की आवृत्ति होती है, वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। और यहाँ क्वेश्चन मार्क है इसलिए यहाँ पर प्रश्न अलंकार हुआ है। और इसकी भाषा बिल्कुल सरल दी गई है, सरल भाषा का प्रयोग हुआ है। आप और वह दोनों, कैमरा बस करो, नहीं हुआ रहने दो, पर्दे पर वक्त की कीमत है, अब मुस्कुराएंगे हम। यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि जो साक्षात्कार लेने वाले हैं वो बार बार कोशिश करके हार गए, वो साथ साथ दोनों को अर्थात अपाहिज व्यक्ति को और दर्शक को नहीं रुला पाए। तो कह रहे हैं कि कोई बात नहीं, हम तो केवल अपाहिज व्यक्ति को रुलाकर ही संतुष्ट हुए, हमारे हमारा जो कार्यक्रम है वो सफल हो गया है, तो अब बस करो, रहने दो, अर्थात कैमरे को बंद करो। पर्दे पर वक्त की कीमत है, अर्थात समय बहुत कीमती है और हमारे पास इतना वक्त नहीं है, हम तो इसी में खुश हैं कि हमारा कार्यक्रम अब सफल हो गया है। आप देख रहे थे सामाजिक उद्देश्य से युक्त कार्यक्रम, बस थोड़ी ही कसर रह गई। आज जो साक्षात्कार लेने वाले हैं वो कह रहे हैं कि हम अपाहिज व्यक्ति का दुख आपके सामने पेश करने में सफल हो गए और इसी बात से वो खुश हैं। धन्यवाद। अब अगर आपको ये पढ़ाने का तरीका थोड़ा भी पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, ताकि इसी तरह से आप आगे भी पढ़ सकें। धन्यवाद।